आज आपको बिना ब्रेक के ना आज spelling सिखाने वाला हूं। यानी आपके spelling में बहुत मिस्टेक्स होते हैं, बहुत सारे आप मिस्टेक करते हो, हमेशा गलतियां करते हो, हमेशा कुछ ना कुछ गलती आपसे हो जाता है। जब भी आप राइटिंग करते हो, कुछ लिख, कुछ लिखना चाहते हो तो आपसे spelling mistake हो जाता है और आप लिख नहीं पाते, सोच नहीं पाते। कोई वर्ड लिखने के लिए कह दूं, कुछ भी लिखने कह दूं, जैसे मैं कहूं आपसे कि डिसीव लिखो, जैसे मैं कहूं बिगिनिंग लिखो, जैसे मैं कहूं कुछ कोई वर्ड लिखना हो तो आपसे मिस्ट ब्यूटीफुल लिखो तो आपसे गलती हो जाता है। आखिर क्यों, क्या समस्या है? जैसे मैं आपसे spelling एक एक पॉइंट सिखाऊंगा, मैं कहूं कि ब्यूटी लिखो और इसमें फुल वर्ड जोड़ दो, ब्यूटीफुल लिख दो, तो बहुत सारे बच्चों से मिस्टेक हो जाएगा। तो बच्चे क्या कर देंगे पता है, वो कर देंगे कि B A U T Y और F U L double L, ऐसा नहीं हुआ, गलती हो जाएगा। तो यह कॉन्सेप्ट आपको सीखना है कि आखिर ब्यूटीफुल का spelling बी ए यू है ना टी I F U L क्यों होता है। अब यह समस्या होगा कि यहाँ डबल एल था, फुल जोड़ा, एक एल कैसे हट गया, बाई को हमने चेंज आई में कैसे कर दिया, है ना। तो ये क्या परेशानी थी, क्या समस्या थी, इसको हम लोग सॉर्ट आउट करेंगे और आज spelling से समस्या आपको दूर हो जाएगा। इस 10 से 15 मिनट में आपको spelling में कॉन्फिडेंस आ जाएगा। मैं कहूं कि डिसीव लिखो, बच्चा लिखता है कि D E C I E V E, है ना। बच्चा क्या करता है भाई, बच्चा करता है कि sir D E C I E V, या बोल दिया बच्चा D E C I V E, या बच्चा बोल दिया D E C D E, बच्चा क्या बोल दिया भाई कि D E C E I V। कौन सही करें, इसको सही करें, इसको करें, इसको कौन सही करें। तो बच्चों में काफी समस्याएं आ रही हैं और बच्चे मुझे कई बार पूछ चुके हैं कि सर आप spelling mistake का एक तरीका दे दो कि हम लोग spelling कैसे इंप्रूव करें। तो आज के बाद आपसे spelling में कभी मिस्टेक नहीं होगा और हमेशा अपने आप में कॉन्फिडेंस रहोगे, कॉन्फिडेंट रहोगे और आप बेहतर spelling इंप्रूव कर पाओगे। तो आप तैयार हैं मेरे साथ सीखने के लिए? तो कॉपी कलम निकालो और मित्रों से पूछो कि डिसीव, रिसीव, परसीव का spelling क्या होता है। बच्चों से पूछो, अपने मित्रों से पूछो, छोटे बच्चे से पूछो, बड़े से पूछो कि spelling कैसे इंप्रूव करें। और spelling अगर सीख गए तो आपको राइटिंग इंप्रूव हो जाएगा। अगर आपका spelling इंप्रूव हो गया तो अंग्रेजी बोलना, बोलने में कॉन्फिडेंस आया। क्यों? <coughs> सॉरी, अब कहोगे कि सर बोलने से ये लिखने का क्या संबंध है? चूंकि हम कोई वर्ड बोलते हैं तो दिमाग उसको कैलकुलेट करता है, हम लिखना चाहते हैं। अब लिखने में किसी को परमिशन देना है तो परमिशन में spelling में क्या लिखें? परमिशन में हम लिख दिया P E R M I S I O N, हो गया ना गलत, क्योंकि ये समस्या है कि परमिशन का spelling P E R M I double S I O N, ऐसा क्यों हो रहा है, क्या समस्या है? तो ये सब पे हम बात करेंगे कि आखिर डिसीव में यहाँ पे आई <coughs> गलत क्यों हुआ, ये गलत क्यों हुआ, सी ई आई सही कैसे हुआ, तो इस चीज को समझना पड़ेगा। तो इस पे हम लोग आज चर्चा करते हैं, आपको सिखाता हूं spelling इंप्रूव कैसे किया जाए। तो कॉपी कलम निकाल लेना, साथ में लिखना और देखना ये कितना ऑथेंटिक है, कितना मजेदार है। अगर इसको सीख लिया तो बड़ा मजा आएगा, आनंद आएगा। कुछ बच्चों ने पूछा था कि सर यहाँ पे सी ओ एम ई कम पढ़ते हैं और यहाँ पे P O L I C by policy पढ़ते हैं, यहाँ पे सी का साउंड का हो रहा है, यहाँ पे सी का साउंड सा हो रहा है, ये क्या चक्कर होता है, हम कंफ्यूज कर जाते हैं सर। तो आज हम चर्चा करेंगे आपके लिए, आपके साथ कि कैसे इंप्रूव किया जाए spelling mistake. तो आज के बाद ये सारे रूल, ये जो दो चार पांच रूल दे रहा हूं ना, ये दो चार पांच रूल में आपके अंदर कॉन्फिडेंस आ जाएगा। बस मेरे साथ एक वीडियो हो, दो वीडियो, जितने भी हो आपको देखना है और साथ साथ अपने मित्रों को भी दिखाना है और पूछना है। अंग्रेजी का मतलब बांट करके पढ़ो और तब आपका कॉन्फिडेंस ज्यादा बढ़ जाएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं और देखने का प्रयास करते हैं। देखो रूल्स फॉर spelling, कोई रूल्स नहीं है, विदाउट बिना रूल के रूल्स है। अब सीखना कैसे है, तो बिना रूल्स के रूल्स। अब क्यू के साथ यू आता है, ये कैसा रूल हो गया भाई, क्यू के साथ रूल्स फॉर spelling. अब कहता है क्यू के साथ यू आता है। अब क्यू वर्ड जहां भी आपको लिखना है चेक करते हैं कि क्यू के साथ यू कैसे आता है। हमने चेक किया भाई क्वीन, तो क्यू यू आया ही आया, डबल ई एन, यानी क्यू के साथ यू आएगा ही। हमने चेक किया क्वेरल, तो क्वेरल में क्यू के साथ यू, हमने जानबूझ करके रूल बना दिया है ताकि आप लिख पाओ। अगर मैं इसको लिखूंगा तो आप सीख नहीं पाओगे, आपको टाइम ज्यादा लग जाएगा। तो हमने प्रिंटेड यहां पे लिख दिया है। और अगर आपने Krantikari English ऐप अगर डाउनलोड कर लिया तो वहां पे फ्री में मिल जाएगा, पूरा प्रिंट आउट भी निकाल सकते हो, प्रिंट आउट निकाल सकते हो। और अगर आपने ये Dharmendra Sir की बुक मंगा लिया, आपने किताब मंगा लिया अपने पास, तो समझो क्रांतिकारी घटना घट गई। एक किताब आपके पास पहुंच गया, टोटल ऐसे ऐसे टोटल किताब spelling का बुक्स अगर मिल गया आपको तो घर बैठ के पढ़ भी सकते हो, सीख भी सकते हो। ऑनलाइन पढ़ने के लिए आप इस नंबर पे कॉल भी कर सकते हो, राइट। अब यहां देखो क्यू के साथ यू आता है। अब क्यू वर्ड के साथ क्या आता है, यू आता है। क्वेरल देखो, Q U A double R E L देख रहे हो, सब में क्यू के साथ यू है ना, Q U I T, Q U I T quit, देख रहे हो, क्विक, क्वेंच, क्वेश्चन, यानी जहां भी क्यू है वहां पे यू आ रहा है। अगर हम कोई नया वर्ड बना रहे हैं तो क्यू में यू आ रहा है। तो एक नया फंडा समझ में आया कि अच्छा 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 सर, क्यू होगा तो यू लगाना पड़ेगा, यानी क्यू वर्ड अगर लिखते हैं तो यू आएगा, यानी कोई वर्ड अगर क्यू से बनाते हैं तो यू अक्सर आ जाता है। यानी एक कंसेप्ट आ गया। अब जब भी क्वीन लिखना हो, क्वेश्चन लिखना हो, क्वेरी लिखना हो, क्विट लिखना हो, तो आपको क्यू के साथ यू लगा देंगे। पहला कॉन्सेप्ट। कॉन्सेप्ट नंबर टू, यदि किसी शब्द के अंत में फूल जोड़ा जाए तो फूल का एक एल हटा देते हैं। एक ऐसा कॉन्सेप्ट भाई, इसको समझिए कि भाई जैसे आपने लिखा F A I T H faith, अब फेथ में अगर मुझे faith plus F U double L करना है तो क्या कॉन्सेप्ट हो जाएगा। यहां पे कॉन्सेप्ट कहता है कि जैसे हमको लिखना है F A I T H faith, अब फेथ में मुझे F U double L full जोड़ना है, तो किसी भी वर्ड में अगर फुल जोड़ना हो तो यहां पे क्या करना पड़ेगा भाई, तो F A I T H और एक एल हटा देते हैं, यानी कि फुल करना पड़ेगा।
फेथफुल, तो फेथफुल को ऐसे लिखेंगे, ट्रूथफुल, है ना। अब देखो वर्ड है टी आर यू टी एच, अब फुल जोड़ना हो तो एक एल रखना पड़ेगा, ट्रूथफुल, है ना मजेदार। तो फेथफुल, ट्रूथफुल, इस तरह के वर्ड आप डेवलप करोगे। देख रहे हो फेथफुल, हार्मफुल, हार में अब फुल डबल एल है, लेकिन जब दोनों को ज्वाइंट कर देंगे तो हो जाएगा सिंगल एल, हार्मफुल हो जाएगा। देख पा रहे हैं सब लोग, हार्मफुल हो गया, यहाँ पे देख रहे हो हार्मफुल, यहाँ चीयरफुल, दिख पा रहा है सबको, ट्रूथफुल दिख पा रहा है, फेथफुल, तो सब में से एक एक एल हटा दिया गया है, तो फुल का एक एल हटा देते हैं। ये जो फुल में डबल एल है, इस एक एल को हटा देते हैं, है ना मजेदार रूल, बड़ा कॉन्सेप्चुअल है। हमने कहा किसी शब्द में फुल जोड़ना है, कभी-कभी लोग फुल में डबल एल लिख देते हैं तो ये बड़ा कंफ्यूजन हो जाता है। और एक कॉन्सेप्ट बताऊं आपको, इसके साथ साथ एक कॉन्सेप्ट और समझना है। अब यहीं पे अगर मैं आपको सिखाऊं कि भाई एक बात बताओ, हमें लिखना है B A U T Y और ब्यूटी में फुल जोड़ना है, तो ब्यूटी प्लस फुल जोड़ना है। अब क्या करें सर, तो ध्यान देना एक एल तो हटेगा ही हटेगा और इस वाई को आई में भी चेंज करना है, यानी कि spelling हो जाएगा बी ए यू टी आई और एफ यू एल, अब हो गया ब्यूटीफुल। इसी तरह से आपको करना है duty, D U T Y और इसमें जोड़ना है एफ यू डबल एल, तो इस वर्ड क्या बनेगा, dutiful, D U T I F U single L, अब बनेगा ड्यूटीफुल। इस तरह से वर्ड आपको बनाना है। किसी भी वर्ड में अगर आप यही कॉन्सेप्ट दिया हूं यहाँ पे, देखो ना गौर से क्या दिया हूं, यदि किसी शब्द के अंत में वाई हो और तो फुल जोड़ते समय वाई को आई में बदल देते हैं और एक एल हटा देते हैं, यानी देखो ब्यूटीफुल, ड्यूटीफुल, इस तरह के वर्ड आपको नए नए सीखने को मिलेंगे। इसके साथ साथ और सीखो नया कॉन्सेप्ट अगर आपको सीखना है, जैसे हमने कहा कि अगर मान लो किसी शब्द के अंत में डबल एल हो, समझना गौर से, सब लिखना है आपको, किसी शब्द के अंत में डबल एल हो, क्या कहा, एल एल हो, यानी डबल एल हो, तो आपको क्या करना है, एक एल हर हाल में कटेगा। जैसे सर, जैसे हमने कहा वेल कम, देखो गौर से, वेल कम, अब डबल एल है कि नहीं है, है ना, तो जब दोनों को जोड़ेंगे तो एक एल हट जाएगा, वेल कम, देख रहे हो, वेलकम. तो जब भी आपको दो लेटर, दो वर्ड को जोड़ना है और उसमें डबल एल हो तो एक एल को हटाना पड़ता है, नहीं तो कई लोगों को हमने देखा है कि वेलकम का spelling W E double L और सी ओ एम ई कर देते हैं, जो कि गलत होता है। आप तक मेरी बात पहुंच रही है, आप सीख पा रहे हो। मेरा क्लास आप लंच के टाइम में पढ़ो, ब्रेकफास्ट के टाइम में पढ़ो, डिनर के टाइम में पढ़ो, एक्स्ट्रा टाइम निकालने की जरूरत ही नहीं है। पूरा क्लास करने के लिए आपको ऐप डाउनलोड करना है, ऐप में जाकर पढ़ो।
कोई भी परेशानी हो तो इस नंबर पे मुझे कॉल करो, व्हाट्सएप करो, जो नंबर दिया जा रहा है ना इस नंबर पे कॉल करो, मुझे बताओ कहाँ समस्या अंग्रेजी में है। बेसिक से पढ़ना चाहते हो, जीरो से पढ़ना चाहते हो, ए बी सी डी आप चाहते हो सीखना, अंग्रेजी में कहीं समस्या है तो कॉल करो ना, आपसे इस नंबर पे कॉल करो ना, और कॉल कर करके आप मुझे बताओ समस्या क्या है, और जरूर से कॉल करो। तो ये एक जरूर कहो स्टाफ को कि मुझे पूरा फाउंडेशन प्लस स्पोकन बुक्स चाहिए, पूरा बुक्स अपने पास रख लो, टोटल दस बारह किताब है, हिंदुस्तान में वैसा किताब है ही नहीं मार्केट में, तो वो किताब आपके पास आ गया, समझो अंग्रेजी आ गया। इसलिए किताब आपके पास होना चाहिए, और मैं किताब से ही पढ़ाता हूं, जैसे जैसे वो क्या पढ़ाता हूं, जैसे जैसे रूल्स देता हूं उसको फॉलो करना। अगर आप ऐप में पढ़ते हो तो इसको कॉन्सेप्ट को लिख के रख लेना है, क्योंकि spelling भी आपके लिए मायने रखता है, राइट। आगे बढ़ते हैं, तो हमने कहा कि welcome में डबल एल अगर है तो लिखते समय सिंगल एल welcome. थोड़ा सा मैं तेज बोलता हूं, जल्दी बोलता हूं, वजह क्या है ना कि आप बिल्कुल आराम से, अगर आपको तेज लगता है तो स्लो कर लो, आराम से पढ़ो, लिख कर पढ़ो, चूंकि आपको ज्यादा से ज्यादा मिले इसलिए मैं काम करता हूं। देखो कॉन्सेप्ट देखो क्या कहता है, यदि किसी शब्द के अंत में डबल एल हो तो उसे कोई शब्द जोड़ा जाए तो एक एल हटा जाता है, हट हट जाता है। जैसे welcome, देखो सिंगल है ना, बड़ा मजेदार है। यहाँ पे देखो क्या लिखा है भाई, यहाँ देखो क्या लिखा है, ऑलरेडी। तो क्या लिखा भाई, देखो ना, ऑल है, ऑल प्लस रेडी, देख पा रहा है सब लोग। अगर हमने दोनों को जोड़ा तो क्या हो गया, single L, R E A D Y, single L आ गया, ऑलरेडी आ गया। देख रहे हो ऑल प्लस मोस्ट है तो क्या हो गया, ऑलमोस्ट हो गया, है ना मजेदार, जबरदस्त है। ये हमने प्रिंट करा दिया है आपके लिए ताकि आप इसको पढ़ पाए। ये सारे कॉन्सेप्ट ये DSL के बुक्स में है। इस तरह का आपको मिलेगा बेसिक किताब, देखो है ना, ये बिल्कुल ही बेसिक है, Dharmendra Sir की बेसिक इंग्लिश सत्तर पचहत्तर पेज का है, पढ़ लिया अंग्रेजी आ गया, सारे स्पेलिंग रूल सारे कॉन्सेप्ट इसमें दिए गए हैं, तो ये किताब आ गया, समझो अंग्रेजी आ गया। इस तरह से काम आपका कंप्लीट चलता रहेगा। आगे बढ़ते हैं, कॉन्सेप्ट नंबर नेक्स्ट देखते हैं गौर से। यहाँ पे देखिए क्या लिखा है भाई, तो अब देखिए सी प्लस सी साउंड, ये बड़ा कॉन्सेप्चुअल है। सी प्लस सी साउंड क्या कहता है भाई, इसको समझिए। अब हम कह रहे हैं कॉन्सेप्ट क्या कहता है कि अगर ध्यान देना, कॉन्सेप्ट समझना, जैसे में लिखा deceive, D E C E I V E, और यहाँ पे लिखा हमने डिसीव, रिसीव, परसीव, और एक लिखा हमने believe, B E B E L I E V E, right, believe. अब समझिए गौर से, दुनिया का कोई ध्यान ध्यान देना, साउंड क्या हो, साउंड के आधार पर राइटिंग हमेशा साउंड पर, जैसा हम बोलते हैं वैसा लिखते हैं। अगर आपका साउंड है डिसीव, रिसीव, परसीव, तो क्या आ रहा है, सी आ रहा है। तो जहां पे सी आ जाए वहां पे हम लोग ई आई का प्रयोग करते हैं। ध्यान देना, जहां पे सी साउंड आ जाए, रिसीव, परसीव, डिसीव, जो पढ़ा रहा हूं वो 95% सत्य है, एक दो परसेंट उल्टा पुल्टा हो सकता है, इसको ध्यान रखना। तो हमने बोला डिसीव, देखो आपकी ई आई है, देखो क्या है, D E C E I V, तो ई आई है कि नहीं, ई आई है ना। तो जब कोई साउंड सी रिसीव, रिसीव, परसीव, देख रहे हो ना, तो सी साउंड रिसीट, रिसीट ले लिया, तो जहां भी सीलिंग, तो जहां भी हो वहां ई आई का प्रयोग करना। और जहां सी साउंड ना हो, जैसे बिलीव, अचीव, तो वहां पे आई ई का प्रयोग करना। और इसमें अक्सर मिस्टेक हो जाता है, इसमें गलती से गलती हो जाता है बच्चों से, यानी कि मिस्टेक्स हो जाते हैं, गलती से गलती हो जाता है, उसी गलती को सुधारना है। हमने कहा देखो बिलीव है ना, अचीव, देखो ना यहाँ पे achieve, A C H I E V, achieve, I है कि नहीं, तो जहां पे सी साउंड ना हो वहां पे आई ई का प्रयोग करना, और जहां पे सी साउंड हो वहां पे ई आई का प्रयोग करना। तो E I deceive, receive, perceive, देखो रिसीव, देखो receive, R E C E I V, receive कर लिया, रिसीव ई आई, और रिसीव नहीं रिलीफ, रिलीफ मिल गया तो आई, देखो रिसीव रिलीफ, देख पा रहे हो, डिसीव, देख रहे हो बात को। तो जब भी साउंड पर बेस्ड, अंग्रेजी ना साउंड पर बेस्ड है, यानी कि आपका राइटिंग भी इंप्रूव होगा साउंड पर, जैसा बोलते हैं वैसा ही लिखने का प्रयास करते हैं, तो आपको साउंड भी इंप्रूव करना है, यानी आप अंग्रेजी बोलना लिखना चाहते हो तो आपको साउंड पर भी बेस्ड है। तो डिसीव, रिसीव, अब इसके कॉन्सेप्ट देख लो गौर से क्या लिखा हुआ देखो, सी प्लस सी साउंड तो ई आई, और नॉट सी, सी साउंड तो आई, यानी साउंड जैसा होगा उसके अकॉर्डिंगली आपको काम करना पड़ेगा। जैसे deceive, receive, conceive, perceive, ceiling, देख रहे हो, तो सब में क्या है ई आई, सब में क्या है ई आई। तो जब भी ई आई होगा तो उसके अनुसार डिपेंड करेगा। अब देखो यहाँ पे नॉट सी और सी साउंड, जैसे रिलीव, बिलीव, सीज, नीस, है ना, अचीव, यहाँ जोड़ सकते हैं आप क्या चीज, अचीव, यहाँ पे आप अचीव भी जोड़ सकते हैं, क्या जोड़ सकते हैं, achieve, A C H I E V, achieve, है ना। तो इस तरह के वर्ड आपके अंदर आ जाएगा तो आपको सीखने में मजा आएगा, है ना। Relieve, believe, seize, niece, achieve, तो ये साउंड हो जाएगा। तो सी साउंड हो, इसको सबको लिख लो, आप याद कर लो। सी साउंड हो तो E I, not C sound तो आई। मजा आया ना। आगे देखो, बहुत ही मजेदार है ये। अगला कॉन्सेप्ट कहता है बच्चे कि जब किसी वर्ड में अंत में ई हो तो आईएनजी लगाते समय ई को हटा दिया जाता है। हमने क्या कहा वो समझिए। हमने कहा अगला कॉन्सेप्ट कहता है कि किसी, जैसे देखो सी ओ एम ई है, अगर किसी शब्द के किसी वर्ब के अंत में ई लगाओ, लगा है ना, अगर उसमें मुझे आईएनजी जोड़ना है, आईएनजी लगाना है, तो इस ई को हटा देते हैं। जैसे क्या बनाएंगे भाई, तो C O M I N G coming. बहुत सारे बच्चे ये राइट है, बहुत सारे बच्चे कमिंग का spelling double M I N G कर देते हैं, बहुत सारे कमिंग का spelling C O M E I N G कर देते हैं, ये भी गलत। तो आपको समझना है कि जिस शब्द के अंत में ई लगा हो उसमें अगर आईएनजी लगाना हो तो लास्ट वाले ई को हटा देते हैं, आईएनजी जोड़ देते हैं। तो कमिंग का spelling इस तरह से होगा। जैसे देखो और वर्ड देखो, M A K E make, make plus I N G, दोनों को जोड़ेंगे बन जाएगा M A K I N G, हो गया मेकिंग, ई को हटा दिया हमने। इस तरह से कॉन्सेप्ट बनेगा, इसी कॉन्सेप्ट पर बेस्ड होगा आपका। जैसे देखो ना एग्जांपल दे रहा हूं यहाँ पे, यदि किसी वर्ब के अंत में ई हो तो आईएनजी लगाते समय हम ई को हटा देते हैं। जैसे come plus ING coming, abuse plus ING abusing, give plus ING giving, write, सब में ई है कि नहीं, तो जहां जहां ई है देखो सब में हटा दिया गया है। राइटिंग, बहुत बच्चे डबल टी लगा देते हैं, डबल टी नहीं लगाना है। अगला कॉन्सेप्ट देखो, अगला क्या कहता है भाई, ये देखिए बोर्ड पे कहता है यदि किसी वर्ब के अंत में डबल ई हो, ओ ई हो, बाई हो तो आई लगाते समय कोई परिवर्तन नहीं होता है। जैसे यहाँ पे कॉन्सेप्ट क्या कहता है उसको समझिए। जैसे कहा गया किसी वर्ड के अंत में डबल ई हो, देखो डबल ई है कि नहीं, किसी वर्ड के अंत में ओ ई हो, देखो ओ ई है कि नहीं, किसी वर्ड के अंत में वाई हो, देखो वाई है कि नहीं, तो आईएनजी लगाते समय कोई चेंजिंग नहीं करेंगे। जैसे एग्रीइंग में डबल ई है, आइंग में डबल है, सी में डबल ई है, सू में कोई टेंशन नहीं, इस तरह की बातें करते हैं। अगला कॉन्सेप्ट क्या कहता है भाई, यदि किसी वर्ब के अंत में आई हो तो आईएनजी लगाते समय आई को बाई में चेंज कर देते हैं। जैसे देखिए गौर से क्या कह रहा है, D I E die, die का मतलब मरना, और इसमें हमको जोड़ना है आईएनजी, तो इस आई को वाई करना पड़ेगा, D by I N G dying, यही कह रहा है। यदि किसी वर्ब के अंत में आई ई हो तो आई है कि नहीं, अगर I N G लगाना हो तो इस आई को बाई में चेंज कर देते हैं। अब हो गया डाइंग। देखो एल आई लाइंग, अब आई को चेंज कर दिया वाई में, बन गया लाइंग। अब समझ में आया ना क्या कहना चाह रहा था। तो इस तरह के कॉन्सेप्ट आपको पढ़ने होंगे तभी आपको समझ में बेहतर आएगा। यह हमने एक सीरीज दिया है, टोटल आठ रूल दिया है। इस आठ रूल को अगर आपने सीख लिया तो आपका स्पोकन बहुत बढ़िया होगा। एक दो कॉन्सेप्ट और देखिए ताकि और मजा आए आपको। एक दो कॉन्सेप्ट और देखिए, बड़ा मजेदार कॉन्सेप्ट है, इसको देखिए। यदि किसी शब्द के अंतिम अक्षर से पहले वॉवेल लेटर हो और वह वर्ड स्ट्रेस्ड हो तो आईएनजी लगाते समय अंतिम लेटर दो बार लिखा जाता है। मैं समझाता हूं क्या कहना चाहता हूं। मैं यहां पे कहना ये चाह रहा हूं कि जैसे देखिए गौर से कि किसी वर्ड में देखो एस I T sit है ना, अब अगर अंतिम अक्षर क्या कह रहा है, देखो अंतिम अक्षर से पहले वॉवेल, देखो टी है ना, टी से पहले आई है, है ना, स्ट्रेस है, सिट सिट देख रहे हो, रन, बेग, स्किप, स्विम, तो अंतिम लेटर स्ट्रेस्ड हो, अंतिम लेटर स्ट्रेस मतलब उस पर प्रेशर ज्यादा दे रहे हो। जब फिर समझो आराम से, किसी भी शब्द के अंतिम कॉन्सोनेंट से पहले एक वॉवेल हो, कितना कहा, एक वॉवेल हो, तो जब भी उसमें आईएनजी लगाते हैं तो अंतिम लेटर को दो बार लिखा जाता है। जैसे सिट में अगर हमको आईएनजी लगाना होगा तो हम करना पड़ेगा S I double T I N G, sitting करना पड़ेगा। जैसे यहाँ पे देखो बेगिंग, अब बी ई जी है, हमको आई एन जी लगाना है तो देख रहे हो क्या किया है, B E double G I N G, begging. तो जब एक बहुत बढ़िया कॉन्सेप्ट है, यह काफी आपको spelling इंप्रूव करेगा। किसी शब्द के अंत में कॉन्सोनेंट हो, उसके पहले एक वॉवेल हो, आईएनजी लगाते समय अंतिम लेटर को दो बार लिखते हैं, अंतिम लेटर को दो बार लिखते हैं, अंतिम लेटर को दो बार लिखते हैं। देख पा रहे हो आप लोग, यहाँ पे देखिए सब में डबल है। तो इस तरह के कॉन्सेप्ट काफी मजेदार होगा, मजा दिलाएगा और पढ़ने में आपका spelling इंप्रूव होगा। बहुत सारे बच्चों ने तारीफ किया इस रूल को, आपको भी अच्छा लगेगा, आप भी इसको सीखिए और अपने छोटे बच्चे को सिखाइए और आप भी spelling इंप्रूव, आप यूपीएससी में राइटिंग आता है, बच्चे लिखना सीखते हैं, आपको दिक्कत नहीं होना चाहिए। एक बार पढ़ लिया हमेशा के लिए टेंशन दूर हो गया, आपको बहुत अच्छा लगेगा, राइट। अगर डिटेल पढ़ना चाहते हो तो Krantikari English ऐप डाउनलोड करो। दूसरी बात, आप फोन नंबर पे कॉल करो, मुझसे बात करो, हमेशा आपको सिखाऊंगा, सिखाता रहूंगा, बिना सिखाए छोड़ूंगा नहीं, क्योंकि मैं पढ़ाता नहीं सिखाता हूं। फिर मिलते हैं आपसे एक नए वीडियोज में नए जोश के साथ। आप सबों का बहुत बहुत धन्यवाद। गॉड ब्लेस यू। आजकल आप मुझे कहाँ ढूंढ रहे हो? आजकल मैं रेगुलर लाइव आ रहा हूं जिसका नाम है DSL spoken english, रात के 9 बजे लगातार इस पे मैं लाइव आ रहा हूं। आपको अंग्रेजी में कहीं भी समस्या है ना, किसी भी एग्जाम की तैयारी करते हो ना, तो इसको सब्सक्राइब करके रख लो, DSL spoken english. इसके साथ साथ आपके लिए लेकर आया हूं Krantikari English ऐप। इस ऐप में खास क्या है आपके लिए? इस ऐप में है लाइव क्लास के साथ साथ recorded class, test series, vocabulary, hard books, e books और भी बहुत कुछ। जब आप इसे डाउनलोड करोगे, एक एक करके परतें खुलती जाएंगी और आपको मजा आता जाएगा। आप आराम से इसे देख सकते हैं घर बैठे अपने मोबाइल पर। अभी डाउनलोड करो और अभी चेक करो। इसके साथ साथ क्या आपने DSL spoken english सब्सक्राइब किया? किया? अभी करो। DSL spoken english अभी सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों को शेयर करें और रात को 9 बजे Dharmendra Sir से हर दिन मिलने का प्रयास करें। Thank you very much.